नमस्कार जी दोस्तों, कैसे हैं? मैं आपका पुराना दोस्त रविकान्त मणि त्रिपाठी, जनपद देवरिया, उत्तर प्रदेश से, और एक सनसनाती हुई नई खबर के साथ आज हम और आप एक साथ खड़े हैं। सनसनाती हुई खबर क्या है जिसकी लगातार प्रतीक्षा हम लोग कर रहे थे, आखिर scrutiny का result कब आएगा, किस दिन आएगा, और मजे की बात है compartment की परीक्षा कब होगी। ये बच्चे लगातार पूछ रहे थे क्योंकि एक वीडियो भी मैंने बना के डाल दिया था कि 25 जून के बाद आ सकता है result, और मामला वहीं बिगड़ गया। सारे बच्चे, सर आज 27 तारीख हो गया, सर 28 तारीख हो गया, सर आज 2 जुलाई हो गया। दोस्तों अब आपकी इंतजार की सारी घड़ियां समाप्त हो चुकी हैं और एक बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ मैं आपके सामने खड़ा हूं। तो एक बार फिर से रविकान्त मणि त्रिपाठी, जनपद देवरिया, उत्तर प्रदेश से आपका अपने चैनल रविकान्त मणि त्रिपाठी पर हृदय की गहराइयों से स्वागत करते हैं। और जाहिर सी बात है आगे किसी भी फर्दर news के लिए आपको यहीं आना है, इसलिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। दोस्तों आइए आपके साथ जुड़ते हुए मैं सीधे सीधे अपने पॉइंट पे आता हूं और आज का जो हमारा कंटेंट है वो ये कहता है कि आखिर scrutiny का जो result आ चुका है तो उसे हम चेक कैसे करेंगे और compartment की परीक्षा की date कब है, कहां होगी, कैसे होगी, क्या-क्या हमको एहतियात बरतने होंगे। तो जी हां दोस्तों, जैसा कि हमारे थंबनेल पे दिखाई दे रहा था, हमारा थंबनेल आपसे कह रहा था कि आ चुका है scrutiny का result, जबकि आज 5 जुलाई को हम लोग result बना रहे हैं, क्षमा करिएगा वीडियो बना रहे हैं 5 जुलाई को, जबकि मैं यह वीडियो आपके साथ बैठ के बना रहा हूं। अभी अभी आधे घंटे पहले आपका scrutiny का result आया है और compartment के बारे में यूपी बोर्ड ने एक बहुत बड़ा खुलासा किया है। तो जी हां दोस्तों, आइए फटाफट हम लोग इस चीज को समझते हैं। आप खोल सकते हैं U P M S P dot E D U dot in, ये उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की Website है जिसको मैं पूरी तरह से आपके सामने दिखाने का प्रयास करूंगा। क्लियरली आपको पूरा यह दिख पा रहा होगा अब हमारे स्क्रीन पे। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की Website यानी U P M S P dot E D U dot in. इस Website पे जैसे ही आप नीचे की तरफ जाएंगे और महत्वपूर्ण सूचना एवं डाउनलोड वाला सेक्शन आपका खुलेगा। ये महत्वपूर्ण सूचना एवं डाउनलोड वाले सेक्शन में आपको सबसे ऊपर मिलेगा एकदम न्यू जो अभी-अभी आया है, scrutiny result high school exam. जी हां दोस्तों, इंटर का अभी नहीं आया है, कुछ एक घंटों में इंटर का भी अपडेट होने वाला है। तो बिल्कुल सारे बच्चे एकदम सतर्क रहिएगा, कोई इस बारे में चिंता नहीं करेगा कि सर आपने वीडियो नहीं बनाया, सर ने आपने ये किया। एक मिनट बच्चा, हाई स्कूल का आ चुका है, कुछ मिनटों या घंटों में आपका इंटर का भी result अपडेट होने वाला है। ये बोर्ड एकदम लगातार लगा हुआ काम कर रहा है। तो आइए सबसे पहले हम उन बच्चों की बात कर लेते हैं जिन्हें scrutiny का result देखना है। तो scrutiny का result आप कैसे देखेंगे? तो बच्चों scrutiny का result देखने के लिए यहां पे लिंक दिया हुआ है, Prayagraj region, Bareilly region, Varanasi region, Gorakhpur region और मेरठ रीजन। ये ध्यान दे लीजिए, ये सारे क्षेत्रीय कार्यालयों के नाम है, प्रयागराज, बरेली, वाराणसी, गोरखपुर और मेरठ, ये नाम है। अगर आप इनमें से किस भी रीजन में बिलोंग करते हैं उस रीजन पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि मैं अगर अपनी बात करूं, मैं रविकान्त मणि त्रिपाठी, मैं गोरखपुर रीजन से बिलोंग करता हूं, मैंने गोरखपुर रीजन को टैप कर दिया।
जैसे ही टैप करेंगे तुरंत एक फाइल आपको डाउनलोड करने के लिए कहेगा और वो फाइल आपके स्क्रीन पे डाउनलोड होगी। ये देखिए, ये फाइल डाउनलोड होकर के हमारे पीछे खुल रही है। ये काम आप अपने मोबाइल पे भी कर सकते हैं, इसके लिए लैपटॉप या स्मार्ट बोर्ड की जरूरत नहीं है, आप अपने मोबाइल पे भी इसको खोल सकते हैं। और ये खुल गई आपके सामने विज्ञप्ति, जिसमें लिख रहे हैं कार्यालय अपर सचिव माध्यमिक शिक्षा परिषद क्षेत्रीय कार्यालय गोरखपुर। कारण क्या है, हमने गोरखपुर का मांगा था। इसमें क्या किया है कि कहा है कि एतद द्वारा सर्वसाधारण सूचना विज्ञप्ति प्रसारित किया जाता है कि माध्यमिक शिक्षा परिषद क्षेत्रीय कार्यालय गोरखपुर के अंतर्गत आने वाले समस्त जनपदों के वर्ष 2024 की हाई स्कूल संनिरीक्षा, ध्यान रखना बच्चों, केवल अभी हाई स्कूल आया है, हाई स्कूल संनिरीक्षा यानी scrutiny से संबंधित परिषद की वेबसाइट पे ऑनलाइन संनिरीक्षा हेतु परीक्षार्थियों की जो आयोजित विषयों की संनिरीक्षा जो थी वो पूर्ण कर ली गई है। परिवर्तित या अंक वृद्धि जो एक्स्ट्रा बढ़ा है या जो भी इसमें चेंजिंग हुई है से संबंधित अनुक्रमांक परिषद की आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध है। अभी मैं आपको दिखा रहा हूं। ध्यान देने वाला विषय यह है कि जिन बच्चों के अनुक्रमांक यहां दिखाई देंगे उन्हीं बच्चों के नंबर बढ़े हैं। यदि इसमें आपका अनुक्रमांक दिखाई नहीं दे रहा है तो इसका सीधा सा मतलब है कि आपके अंक बढ़े नहीं हैं। कान खोल के ध्यानपूर्वक सुनिएगा। यदि यहां पर आपका रोल नंबर दिखाई दे रहा है, हाई स्कूल संनिरीक्षा वर्ष 2024 बहराइच में ये रोल नंबर जो आपके स्क्रीन पे है, श्रावस्ती जनपद से ये रोल नंबर है, <clears throat> गोंडा से ये रोल नंबर है, बस्ती से ये रोल नंबर है, बस इतने ही बच्चों के अंक बढ़े हैं, शेष बच्चों के अंक बढ़े नहीं हैं, इस वजह से उनके यहां अनुक्रमांक दिखाई नहीं दे रहे हैं। बोर्ड सीधे सीधे कह रहा है यहां पर कि यहां पे सिर्फ वही रोल नंबर दिखाई देंगे। सीधे सीधे लिखा है संनिरीक्षा परिणाम के उपरांत प्रभावित अनुक्रमांक जो भी है वो अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य से संपर्क करें, वहां पे आपकी मार्कशीट भेज दी जाएगी। ध्यान रखिएगा, इसके अतिरिक्त संनिरीक्षा में अन्य अनुक्रमांक का परिवर्तन नहीं हुआ है, यानी जितने अनुक्रमांक आपको पीछे दिखाई दे रहे हैं सिर्फ इन्हीं अनुक्रमांकों के नंबर में परिवर्तन हुआ है, यानी उनके अंक बढ़ाए गए हैं। शेष जो लोग हैं जिन्होंने भी आवेदन किया था उनके अंक बढ़ाए नहीं गए हैं, इसलिए उनके अनुक्रमांक यहां दिखाई नहीं दे रहे हैं। ध्यानपूर्वक समझिएगा, ये रहा गोरखपुर रीजन का, ऐसे किसी भी अन्य रीजन का अगर आप चाहेंगे वाराणसी रीजन का, तो जैसे वाराणसी रीजन का अगर खुलता है तो अभी देखिएगा जिन जनपदों में पढ़ाए गए होंगे उनके दिखाई देंगे। यानी आप देखिएगा सुल्तानपुर जनपद में से इतने रोल नंबर, अयोध्या जनपद से इतने रोल नंबर, बाराबंकी से इतने रोल नंबर, अंबेडकर नगर से इतने रोल नंबर और अमेठी आगे चलेगा ये अमेठी, आजमगढ़ से ये सारे रोल नंबर, मऊ से, बलिया से, जौनपुर से, गाजीपुर से, वाराणसी, ये वाराणसी से, चंदौली से, भदोही से, मिर्जापुर से, सोनभद्र से, यहां गया सिग्नेचर।
जो जो अनुक्रमांक स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ उन्हीं अनुक्रमांकों के बच्चों के अंक बढ़ाए गए हैं। अगर आपका अनुक्रमांक इसमें दिख रहा है तो आपको बहुत बहुत बधाई, आपके अंक बढ़े हैं, आप अपने विद्यालय से संपर्क करके नई मार्कशीट प्राप्त कर लेंगे। अगर आपका अनुक्रमांक इसमें दिखाई नहीं दे रहा है तो इसका मतलब यह है कि आपके अंक बढ़ाए नहीं गए हैं, अर्थात आपकी कॉपी में ऐसा कुछ भी नहीं मिला कि आपके अंक बढ़ाए जाएं। ध्यानपूर्वक समझ गए? तो ये रहा scrutiny का result. तो आप सभी को बहुत बहुत बधाई, जिसकी हम लोग लंबे समय से इंतजार कर रहे थे कि scrutiny का result कब आएगा, कब आएगा, कब आएगा। तो scrutiny का result आ चुका है और देखने का तरीका भी हम समझ गए हैं कि जहां पर यह कंटेंट लिखा हुआ है इस पर क्लिक करके अपने रीजन के नाम पे क्लिक करेंगे, पीडीएफ खुलेगा, उसमें देख लीजिएगा। अगर आपका रोल नंबर दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब है कि आपका अंक बढ़ा है, लेकिन अगर आपका रोल नंबर दिखाई नहीं दे रहा है तो इसका मतलब आपका अंक बढ़ाया नहीं गया है। दूसरी बात, अब आते हैं अपने compartment वाले मुद्दे पे। compartment का क्या हुआ? compartment का देख लीजिएगा। विज्ञप्ति हाई स्कूल compartment एवं इंप्रूवमेंट और इंटरमीडिएट compartment परीक्षा 24, ये किसके लिए है बेटा? ये थियरी वाले एग्जामिनेशन के लिए है। और नीचे वाला किसके लिए है? प्रयोगात्मक परीक्षा यानी प्रैक्टिकल्स के लिए है। थोड़ा सा मैं इसको जूम कर दूं, आप पूरा पढ़ लीजिएगा। ये ऊपर वाला जो मैटर है वो है किसके लिए? compartment परीक्षा के लिए। और दूसरा वाला जो मैटर है वो है प्रयोगात्मक परीक्षा यानी प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन के लिए। खोल के देख लेते हैं क्या लिखते हैं ये। compartment परीक्षा में सबसे पहले खोल रहा हूं। compartment परीक्षा में देखिए क्या बताते हैं। compartment परीक्षा स्क्रीन पे पीछे खुल चुकी है। इसमें यह कह रहे हैं कि हाई स्कूल की इंप्रूवमेंट या compartment परीक्षा कब होगी बच्चों? 20 जुलाई 2024। ध्यानपूर्वक समझिएगा क्या क्या है बेटा। हाई स्कूल यहां किनारे लिखा हुआ मिल रहा है, मैं थोड़ा स्क्रीन से किनारे हो जाता हूं। पहला मैटर क्या है? हाई स्कूल की इंप्रूवमेंट या compartment परीक्षा दिनांक 20 जुलाई 24 प्रातः पाली में 8 बजे से सवा ग्यारह बजे तक होगी। यानी हाई स्कूल के बच्चों ने जो भी compartment की परीक्षा भरी होगी उसका परीक्षा किस दिन होगा? 20 जुलाई। बेटा आज 5 जुलाई है, 15 दिन एकदम जान लगा दो। 20 जुलाई को प्रातःकाल 8 बजे से होगी। और इंटरमीडिएट की जो परीक्षा है, ध्यान रखिएगा, अच्छा हाई स्कूल में जान लीजिएगा, इंप्रूवमेंट और compartment दोनों परीक्षा एक ही टाइम पे है, चाहे इंप्रूवमेंट चाहे compartment. 20 जुलाई 2024 प्रातःकाल 8 बजे से सवा ग्यारह बजे के मध्य में हाई स्कूल की परीक्षा होगी। इंटर की बात अगर करेंगे तो इंटर में इंप्रूवमेंट नहीं होता, केवल compartment होता है। 20 तारीख को ही सायं पाली में 2 बजे से सवा पांच बजे तक होगी, ध्यान रखिएगा।
कहां होगी बच्चों परीक्षा? तो ध्यान रखिएगा, आपके जनपद में विशेष करके अगर राजकीय इंटर कॉलेज होगा तो राजकीय इंटर कॉलेज यानी जीआईसी में ही होने की अधिकतम संभावना है। शेष अभी आपको अलग से आपके विद्यालय के द्वारा सूचना प्राप्त हो जाएगी। इस परीक्षा में बैठने के लिए आपको एक प्रवेश पत्र की आवश्यकता होगी जो कि आपको अपने विद्यालय से ही मिलेगा। जिस विद्यालय से आपका फॉर्म भरा गया है उसी विद्यालय से आपको प्रवेश पत्र प्राप्त होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो हम जान चुके हैं अब क्या हुआ, scrutiny का result हाई स्कूल का आ चुका है, इंटर का आ रहा है, कुछ ही मिनटों में आ जाएगा। थोड़ी देर बाद वीडियो अपलोड होने के आप लोग इंटर का भी देख सकते हैं। जिन जिन रोल नंबर को वहां पे डिस्प्ले किया गया है यानी पीडीएफ में जो जो रोल नंबर दिखाई दे रहे हैं उनके अंक बढ़े हैं। अब कितने बढ़े हैं यह result आएगा तो पता चलेगा, जो कि आपके विद्यालय से मिलेगा। जिन बच्चों के रोल नंबर यानी अनुक्रमांक उसमें दिखाई नहीं दे रहे हैं, इसका मतलब है कि उनके अंक नहीं बढ़े हैं, उन्हें निश्चिंत हो जाना चाहिए। compartment परीक्षा यानी हाई स्कूल में अगर आप हैं तो इंप्रूवमेंट या compartment 20 जुलाई को प्रातःकाल 8 बजे से होगी, जबकि इंटरमीडिएट की compartment परीक्षा 20 जुलाई को ही दोपहर 2 बजे से होगी। ये रहा compartment का इशू। अब आ जाते हैं हम प्रैक्टिकल एग्जाम के बारे में कि प्रैक्टिकल वाला कब होगा। तो प्रैक्टिकल वाली विज्ञप्ति देख लीजिए कि प्रैक्टिकल का एग्जाम कब होगा और कहां होगा। तो प्रैक्टिकल का एग्जाम देख लीजिएगा कि, आ, date इन्होंने दिया कि नहीं दिया है, 15 एवं 16 जुलाई, ध्यान रखिएगा कब होगा। ये देखिए प्रैक्टिकल का एग्जाम 15 एवं 16 जुलाई में होगा, ध्यान रखिएगा। अब आपको एक चीज मैं यहां पे समराइज कर दूं, वो क्या हो गया, आपके पास क्या क्या मिल गया, हाँ क्या क्या हो गया, scrutiny का result आपका आ चुका है, scrutiny का जो result है वो आपका आ चुका है, ध्यान रखिएगा। scrutiny का result जिसको हम लोग कह रहे थे, scrutiny का result टेंथ का आ चुका है, ट्वेल्थ का आ रहा है थोड़ी देर में, ठीक है, आप चेक कर सकते हैं, रीजन वाइज वहां पे दिया हुआ है, पीडीएफ खोल के देख सकते हैं। जहां तक रही बात इंप्रूवमेंट या compartment, किस क्लास का इंप्रूवमेंट या compartment दोनों क्लास 10 का ही होता है। तो कक्षा 10 का इंप्रूवमेंट कब होगा? 20 जुलाई को होगा, 20 जुलाई 2024। कितने बजे से? सुबह 8 बजे से, ध्यान रखिएगा, नंबर भूलना नहीं चाहिए, सुबह 8 बजे से होगा एग्जाम। हाई स्कूल के बच्चों का 20 जुलाई 2024 को सुबह 8 बजे से होगा। कहां होगा? आपके शहर के राजकीय इंटर कॉलेज में या विशेष परिस्थिति में जिला विद्यालय निरीक्षक महोदय कहीं सेंटर डालेंगे, जहां भी होगा आपको अपने विद्यालय से सूचना प्राप्त करनी होगी। नंबर दो, compartment exam for class twelfth. Compartment For class twelfth same date है 20 जुलाई, 20 जुलाई 24, लेकिन टाइम कब है बेटा? 2 बजे दोपहर को। ध्यान रखिएगा, 2 बजे दोपहर से, ये याद रखिएगा। इंटरमीडिएट की जो परीक्षा है वो दोपहर 2 बजे से होगी, हाई स्कूल की परीक्षा प्रातःकाल 8 बजे से होगी। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी जो इस वीडियो के माध्यम से आपको देनी थी। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। अगर इसके अलावा आपके मन में कोई प्रश्न चल रहा है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिए। एक बार मैं फिर से पूरी वीडियो को समराइज कर दूं। scrutiny का result कक्षा 10 का आ चुका है। यूपीएमएसपी के Website पे जाकर के आप चेक कर सकते हैं। यूपीएमएसपी की जो Website है वो Website आप देख लीजिएगा, हमारी जो खुली हुई है। इस Website में एकदम नीचे, ऊपर जब Website खोलेंगे तो ऐसा खुलेगा, इसमें नीचे जाइएगा और यहां पे आपको दिखाई देगा कि scrutiny result high school region wise आपका दिखाई देगा। अपने रीजन पे क्लिक करके पीडीएफ खोलिएगा। अगर आपका रोल नंबर आपके पीडीएफ में दिखाई देता है तो इसका मतलब है कि आपका नंबर बढ़ा है, अगर नहीं दिखाई देता है तो इसका मतलब आपका नंबर नहीं बढ़ा है। कितना बढ़ा है ये बात अभी हम नहीं बता सकते, ना ही बोर्ड बताएगा। ये बात जब आपका result आएगा, आपके विद्यालय से मिलेगा, उसमें दिखाई देगी। Compartment एग्जाम की बात अगर करेंगे तो हाई स्कूल का compartment एग्जाम या इंप्रूवमेंट एग्जाम 20 जुलाई को प्रातःकाल 8 बजे से होगा। इंटरमीडिएट का जो compartment एग्जाम है वो भी 20 जुलाई को ही होगा, लेकिन दोपहर 2 बजे से होगा। यह महत्वपूर्ण जानकारी थी जो मैंने आपके साथ शेयर किया। कहां होगा तो आपके शहर के राजकीय इंटर कॉलेज में होगा या फिर कहीं कोई विशेष अगर सेंटर पड़ता है तो वहां होगा। सूचना आपको आपके अपने विद्यालय से मिलेगी। तो ये दी गई मेरी जानकारी आपके बहुत काम की हो सकती है, ऐसा मेरा विश्वास है। फिर भी अगर आपको किस तरह की कोई दिक्कत है, आपको किस तरह की कोई परेशानी है, तो प्लीज आप हमें अपडेट करिएगा, हम उसका जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो मैं जनपद देवरिया उत्तर प्रदेश से रविकान्त त्रिपाठी आपकी सेवा में। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिएगा ताकि अगर कोई और जरूरत पड़े तो आप हमसे मिल सकें, हमें बता सकें या हमसे पूछ सकें। ठीक है, तो फिर आज के लिए इतना ही है। मिलते हैं अगली सूचना के साथ, तब तक के लिए सादर जय श्री सीताराम।